हिंद का हिंदी से मिलना, हिंद का उद्धार है, पुरुष का प्रकृती से मिलन, पुरुष का विस्तार है, भाव है, भावना है, हो रही क्यों ये भूल है, कोई मश्गूलियत में है खाली, कोई खाली होके मश्गूल है, अब यही रहे हालात, अपना वजूद बड़ी मु सरफरोशी की तमन्ना मैं चाहता हूँ कि मेरे अनुज और एक बहुत अच्छे कवी किष्णा मिश्रा अगर हमारे बीच में हो तो आये मंच पे किष्णा मिश्रा अच्छा आव वेटाइए नमस्कार गुरुजी को प्रडाम करता हूँ दमदार विया को प्रडाम करता हूँ मंच पे जितने लोग बैठे हैं सब को प्रडाम करता हूँ और आज 15 अगस्त है तो मैं चार लाइन की सुरुवात बिना किसी भूमिका के यही से सुरुवात करता हूँ मेरा नाम कृष्णा मिस्रा है मैं चंदवली से आता हूँ इससे ज़्यादा परिचे कुछ नहीं है चार लाइन से इसे सुरुआत करता हूँ सुनिएगा जब एक फोजी जंग पे जाता है तो वो घर से कहके क्या जाता है और उसके आने की उसको ये भी उमीद नहीं होती की हम घर पे वापस आएंगे की नहीं आएंगे लेकिन वो कहके क्या जाता है सुनिएगा हजारों खौब सीने में दफन करके मैं आऊंगा हजारों खौब सीने में दफन करके मैं आऊंगा है मेरे देश की मिट्टी जतन करके मैं आउंगा हजारों खौब सीने में दफन करके मैं आउंगा है मेरे देश की मिट्टी जतन करके मैं आउंगा सिलाओ सूट तुम पहनो भले लाखों हजारों का वो जो पहनता है उसके आगे लाखों करोणों के सूट भी फीके लगते हैं वो क्या है सुनिएगा कि सिलाओ सूट तुम पहनो भले लाखों हजारों का तिरंगा एक दिन अपना कफन करके मैं आऊँगा तिरंगा एक दिन अपना कफन करके मैं आऊँगा कि धारे तलवार नहीं देखी, गर्दन में दार नहीं देखी, निस्फल वो रही जवानी जिसने रग्द फुहार नहीं देखी, क्यूं चंचल सोक हसीनों पर सरदार दार लटकाओगे, तुम सीस चड़ा दो मात्र भूमि पर सूर बीर कहलाओगे, और हमारे रोईद विया भी पत्नी के उपर पढ़के गए हैं, तो एक छंद पढ़ता हूँ, पत्नी के उपर हलाग की हुआ तो नहीं है, लेकिन इनको देख देख के सीख लिया है मैंने, रोईद भी या, सुनिएगा नहीं है, घरवाली बात बता देंगा आपके, सुनिएगा, कि पत्तियों को जब से लतार लगने लगी, तिल सी जो पत्नी थी तार लगने लगी, और सुनिएगा, ब्याह के जो लाया, तब भोली बाली गाय रही, मारने लगी है, जब साण लगने लगी, ब्याह के जो लाया तब भोली भाली गाए रही मारने लगी है जब साड लगने लगी और सुख जब लाई तब राई का वो रूप रही दुख जब लाई तो पहाड लगने लगी और आई थी फरारी जैसी अभी कुछ साल चली आई थी फरारी जैसी अभी कुछ साल चली टाटा सुमो गोल्ड सी कबार लगने लगी और यहाँ पर बहुत नजर प्यारी प्यारी वैटी है इधर भी उधर भी और नजर और सराब जब तक दोनों में मुकाबला ना हो और धूरा रहता है सुनियेगा और नजर हो तो खोवी जाईएगा उनमें सुनेगा कि उनकी नजर से जो उलजी सराब यहां हार फिर जाएगी सराब मैं खाने में और हमसे भी भले बुरे लोगें आहां बैठे हुए हम ही नहीं रहें खराब मैं खाने में और मैं खाने में क्या मिलता है इसा बता रहा हूँ दिल में जो दर्द उठे मन में जो प्रस्न उठे मिलते हैं सब के जब आब मैं खाने में और हाथ पसारे यहां बैठे हैं रईस देखो कहते हैं जिनको नबाब मैं खाने में हाथ पसारे यहां बैठे हैं रईस देखो कहते हैं जिनको नबाब मैं खाने में और दो-दो लाइन के सेर से जोड़ता हूँ फिर उसके बाद मैं जगए लूँगा सुनिएगा जेलिये थोड़ा सुनिएगा कि वो मेरी चिठीयों के जबाब मुकम्मल कहां लिखता है कई लेकिन लगाता है फिर कहीं हां लिखता है इसका निचर खरावे सुनिएगा कि उनकी आँखों पर लिखूं ये तो मैं भी चाहूं मगर उनकी आँखों पर लिखूं ये तो मैं भी चाहूं मगर ये नजर वही ठहरी है जहां तिल सजा रखा है और अभी जून में जाते जाते बरसावत हुई तो सुनिएगा कि जो जाते जून ने जानी हमसे कहानी मेरी दिखा अबर से जादा आँख में पानी मेरी और सरगोसी हुई है यह हमको कासिद ने बताया है दमदार भिया सुनिएगा कि जो जाते जून ने जानी हमसे कहानी मेरी दिखा अब्र से जादा आँख में पानी मेरी और सरगोसी हुई है ये हमको कासिद ने बताया है सावन कतरों से बुझाएगा इसके निसानी मेरी और ये मिसरा आता कहां से बस आखरी का लाइन उसके बाद मैं अपनी जगह बेचला जाओंगा सुनेगा कि जब दो के मसले में तिसरा आता है जब दो के मसले में ये देखे बीच में जब दो के मसले में तिसरा आता है आख भरती है, दिलभारी होता है और ये मिसरा आता है